हेलो मेरी YouTube family, welcome back my YouTube channel, welcome to Priyanka. मैं आप सभी का फिर से स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ मटर की कचौड़ी की रेसिपी, वो भी एकदम आसान तरीके से, और ये इतना टेस्टी बन करके तैयार होती है कि आप लोग खाते ही रह जाएंगे। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं। और अगर आप लोग मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए यहाँ पर हम गेहूँ का आटा ले लिए हैं और आप लोग गेहूँ का आटा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे मैदा। अब हम डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक। अब हम डालेंगे अजवाइन। अजवाइन को हम हाथों की मदद से मैश कर देंगे। अब हम डालेंगे रिफाइन ऑयल। आप लोग चाहे तो रिफाइन के जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और देखिए हम डाल दिए हैं। अब हम इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। देखिए हम मिला दिए हैं। अब हम हल्का हल्का पानी डालते जाएंगे और एकदम सॉफ्ट आटा गूँथ करके तैयार करेंगे। और देखिए हम कितना सॉफ्ट आटा गूँथ करके तैयार कर लिए हैं। अब हम इसको 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए ढक करके रख देंगे। इधर हमारा आटा सेट हो रहा है। इधर हम कचौड़ी बनाने के लिए स्टफिंग बना करके तैयार कर लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए देखिए यहाँ पर हम हरा मटर ले लिए हैं और हरा मटर को हम अच्छी तरह से धो लिए हैं। स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ पर हम पहले ही कढ़ाई चढ़ा के गर्म कर लिए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे सरसों तेल। अब हम तेल को गर्म होने देंगे। देखिए हमारा तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे साबुत जीरा और जीरा को हम चटकने देंगे। जीरा चटक गया है। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज और बारीक कटा हुआ हरी मिर्च और लहसुन की कलियां को हम छील दिए हैं। अब हम इन सबको डाल देंगे और ब्राउन होने तक भूनेंगे। और देखिए हमारा प्याज और लहसुन अच्छी तरह से भुन गया है। अब हम डालेंगे एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच सब्जी मसाला। अब हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब हम डालेंगे कसूरी मेथी। अब हम अच्छी तरह से मिला देंगे। देखिए हम मिला दिए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे जो मटर छील करके रखे हैं, इसको हम डाल देंगे। अब हम मिला देंगे। देखिए हम मिला दिए हैं। अब हम इसमें हल्का पानी डालेंगे और अच्छी तरह से मिला देंगे। देखिए मिला दिए हैं। अब हम इसको चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर ढक करके रख देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। चार मिनट हो गया है। अब हम ढक्कन को हटा देते हैं। अब हम चला देते हैं और देखिए हमारा मटर भी एकदम अच्छी तरह से भून करके तैयार हो गया है। अब हम मटर को एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। देखिए हमारा मटर ठंडा हो गया है। अब हम इसको दरदरा पेस्ट बना करके तैयार करेंगे। और पेस्ट बनाने के लिए देखिए हम मिक्सर जार का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब हम इसको डाल देंगे मिक्सर जार में और इसको हम दरदरा पेस्ट बना करके तैयार करेंगे। और देखिए हम दरदरा पेस्ट बना करके तैयार कर लिए हैं। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। देखिए एक बर्तन में निकाल लिए हैं। दस मिनट हो गया है। अब हम ढक्कन को हटा देते हैं। देखिए हमारा आटा भी एकदम अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब हम चलते हैं लोई बनाते हैं।
आप लोग कितना साइज़ का कचौड़ी बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से लोई बनाइए। और देखिए हम अच्छी तरह से लोई बना लिए हैं। अब हम इसको प्रथम में ले लेते हैं और कटोरी बनाते हैं इस तरह से हाथों की मदद से। और देखिए एक कटोरी का शेप में हम बना लिए हैं। अब हम इसमें स्टफिंग भरेंगे। अब हम इसको हाथों की मदद से इस तरह से बंद कर देंगे और इस तरह से रोल करते जाएंगे। और देखिए हम अच्छी तरह से बंद कर दिए हैं। अब हम इसको दबा देंगे और हाथों की मदद से फैला देंगे। और देखिए ये अच्छी तरह से हम हाथों की मदद से फैला दिए हैं और एक बार आपको बना करके दिखा रहे हैं। अब हम प्रथम में ले लेते हैं। और आप लोग इस तरह से बेल करके भी बना सकते हैं और या तो हाथों की मदद से भी बना करके तैयार कर सकते हैं। आप लोग कितना साइज़ का कचौड़ी बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से बेल करके तैयार कीजिए। और इसी तरह से हम सारा कचौड़ी को बेल करके तैयार कर लेंगे। और देखिए हम सारा बेल करके तैयार कर लिए हैं। अब हम इसको तेल में छानेंगे। कचौड़ी को छानने के लिए यहाँ पर हम पहले ही कढ़ाई में रिफाइन तेल डाल के गर्म कर लिए हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं जो कचौड़ी बना करके तैयार किए हैं, इसको हम डाल देते हैं। और गैस को मीडियम टू लो फ्लेम पर ही रखेंगे ताकि हमारा कचौड़ी जले नहीं। और इस तरह से हम छुलनी की मदद से बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि हमारा कचौड़ी जले नहीं। देखिए हमारा कचौड़ी एकदम तल करके तैयार हो गया है। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसी तरह से हम सारा कचौड़ी को तल करके तैयार कर लेंगे। और आप लोग मेरे तरीके से इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बना करके ट्राई कीजिएगा। यकीन मानिए दोस्तों, आप सबको बहुत पसंद आएगा। और देखिए हम सारा कचौड़ी को तल करके तैयार कर लिए हैं। और आप लोग इसे चटनी के साथ या सब्ज़ी के साथ सर्व करके खा सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको हमारा रेसिपी पसंद आए होगी। यदि पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें और वीडियो अच्छे लगे तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हम अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।